नमस्कार सब जनलाई आज आमा स्ट्रेंथ अब मैटेरियल को और कोई इंपोटेंट क्वेशन लिए रो उपस्तित भएको छू यो क्वेशन आमरो त्रिभुबन उनिवर्सिटी को इंसिचूट अब इंजिनेरिंग आयोई पुल्चोग क्यांपस रो तेसको एफलेटेड कोलेज अरो मा यो क्वेशन चाही सोधी रहेको छा यो क्वेशन आमरो त्रिभुबन उनिवर्सिटी मा पनी आउना सपने चांस चाही धेरेने चाही तेसेले साथियरू यो वीडियो एड़नो ला अब क्वेशन ले चाही क्ये बने कोछा है रो माई था क्वेशन ले बने कोछा योटा रिजीड बार शाए ना रिजीड बार एबी इस हिंजड अट सी है ना और कोणेकेट विट श्टील रोड और कॉपर रोड एड ए और बी रेस्पेक्टिबली एस साउन इन फिगर है तो क्ये बने कोछा बने योटा एबी बने योटा रिजीड बार शाए बी बने योटा यो एबी बार जोन छा हामरो सि ए बी बार को सि पोईंट मां हामां हेंज दिये गो छा । रो हमonden कोपर राण र हम्रोल इस्टिल्ग को राण सम्मक को सबस्क्राइब conception fixed with the ceiling at upper ends अब यह रूम ता यो रोड को यो जुन upper end जुन छा यो भएं ता अपर end यो रोड को पनी upper end माथी ने भएं यो अपर end वने को माथी हो तो यो जुन दियेको छा यो वने को की हो ता ceiling ceiling सांग यो steel को रोड रो copper को रोड जुन छा हामरो fixed भगो छा अपर end माथी ता लोड अफ 40 किलो न्यूटन is applied at point B अब यो point B यो जुन छा यो बी पोइंट मा हमरो 40 किलो न्यूटन को लोड चाए अपलाई गरिये हो छा है ना तेस पसे find the magnitude of stress in the steel rod steel rod मा हमरो stress को magnitude कती सा कती stress होन छा और पापर रोड मा हमरो stress को magnitude चाए कती होन छा तिवा आम ये ले निकालनू पढ़ने होन छा है ना steel rod रो कापर रोड को हमरो stress निकालनू पढ़ने हो सब बंदा पहला आमे के गर सोगने येसमा देखो चाए के के हो find the magnitude of stress in the steel rod and copper rod cross-sectional area of the cross-sectional area हमरो 400 mm2 दियेको चा है ना रोड कापर को यो चाए steel को दियेको चा 400 mm2 रो यो चाए कापर को area दियेको चा अब यंग्स modulus of elasticity steel को दियेको चा 200 kN per mm2 कापर को कती दिये चा 1-10 kN per mm2 है ना अब हमें यहां है रशान since the AB is rigid bar so it does not deform itself है ना it remains straight after deflection है ना तो यो AB जुन योटा rigid bar चाहे ना यो rigid bar हमरो आफ़ाई चाहें deform हो दाई ना means यो बार को deformation बने को क्यो बने यो rigid bar को shape चाहें आफ़ाई चाहें change हो दाई ना है ना यो यो आमरो स्ट्रेटे रहां छा स्स्ट्रेटे रहां छा deflection बहरे पची पने stretे depends सब बंदा प्हहला हम्यो यो बट आमी deflection गर र्षा यो बट योड़ा यो बट यो बट रचि зр Dad ना बीवेच्ण माता04 योड़ा लागि रहाक्पुछा यो लाइन आ है जोइन गर्छो तो योड़ा दु योटा ट्रेंगल हमचा क्या यहाँ अब य हो जुन छारर आमरो ए लाइमैले डिफ्लेक्षन यो डेल्टा अ मान छो आए देखी सी समाः हमालाई 4 मीटर दियेको छा बी-स समाल 2 मीटर दियेको छाँ तो अवा हामी की हेरे रह कुछ हो भने है ट्रेंगल A-K यह A-K हो A-K C mates A-K C रह VO C g वो यह दोबण्टायांगल हामी की हेरी रहकुछ हो भने है दोबढिन हामीरो राउय praw गले ट्रेंगल हुट पॉसरी राइट अंगल एट टॉयंगाल होता अब यो 90 डग्री उन्छा ना होने यो जुन vertical Come say,倝 बर्टिकल लाइन कαιो, और पनी 90 बॉरी सुन अब यो 90 डिग्री 90 1999 डिग्री उन्छा औरको हाइपोटेनस हुनु पर छा, पर्पेंडिकलोर रर भेस होनु पर छा तेती हुनु पर छा हाम्रोगन राय्ट एंगले ट्रेंगलोर भूना भूलाई तेती आमरो चादाइछा, अवो यौ 90 डिगरी पर्पेंडिकलोर हुन छा यौ बेस लिल्स उन छा एना बने यौपनी हामरो हाइपोटेनस हुंचा, O, C चाए हामरो हाइपोटेनस हुंचा यहां चाहिं, यो ट्रेंगल, A, K, C मा, A, K, C मा, यो 90-D बने हाइपोटेनस के ह watching के-C हुंचा यो 90-जो rewrite opposite side लै हामि आपोटेनस हो रहा, ॥ साइंगिनस वगए है कि अगछां में ऑपोजिट युना सथ में oluşब्मी करें सो थाका है क्रणा थाईगिनस, तक Ses वे थान गुरू है कि आइगल लोक .. हमी के था पायो ता दुबई राइट अंगले ट्रेंगल हो ता दुबई सिमिलर टाइपस को ट्रेंगल हो यो पनी राइट अंगले ट्रेंगल एकेसी पनी राइट अंगले ट्रेंगल हो और ट्रेंगल बीसी हो पनी आमरो राइट अंगले ट्रेंगल हो दुबाई राइट अंगले त्रेंगल हो भने दुबाई सीमिलर त्रेंगल होने भायो है ना ता सीमिलर त्रेंगल मां हमरो क्या होनचаем С insider the corresponding sides भनें corresponding side should have proportional होन्च मैं देखतों ट्रेंगल मैं इत्लिक्ते पहँ शाने को बाशायों परक्ल्रेंगल आफिशा रंडन था बेंगल शावत ह्यान्य कीजी व्मैं बेस चा आमरो AC छाए ना रट्रेंगल BC उमा बेस चा आमरो BC ता हमी के लेखना सक्छो बने AK by BO is equal to AC by BC मिन्स हामी अड़ले perpendicular पहला लेख छो AK चाए perpendicular हो OV पनी perpendicular हो ता perpendicular by perpendicular is equal to बेस बाइ बेस ता AC बनी बेस हो BC बनी बेस हो ता AC by BC ता perpendicular of triangle AKC by perpendicular of triangle BCO is equal to base of triangle AKC by base of triangle BCO है ना ता ते मही ले बने कुछो याँ या मही लेके बने कुछो बने perpendicular हमरो AK जुन छो perpendicular of triangle AKC by perpendicular of triangle BCO is equal to base of triangle AKC by base of triangle BCO या यो चाए होन छा हमरो corresponding side proportional बने को याई कुरा हो means perpendicular by perpendicular equal to base by base योडा triangle को perpendicular by औरको triangle को perpendicular equal to योडा triangle को base by औरको triangle को base यही चाए corresponding side अब perpendicular of triangle AKC चाए हमरो कती given छा मही ले यहला assume करेको थे delta A assume करेको थे delta A perpendicular of triangle BCO चाए हमरो delta B assume करेको छाए ना यो अब आवा हमी लेखेको चाए परपेंडिकल रप triangle AKC delta A BCO को delta B है ना बेस चाए कोटी चाए हमरो 4 मीटर चाए रप BCO को बेस कोटी चाए हमरो 2 मीटर चाए ना तहीं मही ले लेखे चू base of triangle AKC by base of triangle BC होता 4 चाए यो 2 चाए delta A by delta B is equal to 2 होने बहे होता यो एता गए होता delta A is equal to 2 times delta B अब delta A ले हमी के मनना सक् ringing Length of bar A है ना ंआ delta B बनेको Change in Length of bar B अब डिफलेक्शन बन्नू अथ। वा Change in Length बन्नू चाहिं कूरा योटे हो त्यसके ले delta A ले ले हमी deflection पनी बनना मेल छा रor delta A ले हमी चेन्जिन Length of Bar A पनी बनना मेल छा तो delta B ले हमी पनी दिफ्लेक्शन अत्वा चेंज इन लेन्द पनेको यहड़े कुरा, तेसेले अब यो डिफ्लेक्शन को फर्मला अत्वा चेंज इन लेंद को फर्मला के हमेरे यह बंदा अगिलो वीडियो मा पड़े आथे ओ, डिफ्लेक्शन is इगल टू पी अलवा ए इए है न, डेल्टा बुल लेक़ने गरती ओं तरह एहां चाहें आमिर मेरले delta L लाई delta A लेखेको छो delta A पनी लेहना मिल्छा delta L लाई कुरा यबटे हो तो यो PLYA अब हाँ मेरले A बार को निकाल रिछो भने A बार मा आम एह इस्टिल थी ओ तो स्टिल को आमें LOAD लेख छो PS अनि length LS by AS into ES अवा AC बने को load of copper, LC बने को length of copper, AC बने को area of copper, EC बने को young small loss of copper अवा यो दूइटा value जुन छा नि, delta A को यो value रो delta B को यो value निहां चाहिक पुट गर छो delta A को ठाओं मा यो value पुट गर छो, delta B को ठाओं मा यो value पुट गर छो अवा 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 अव एरी आफ इस्टिल गिवेन चाहर से mm2, area of copper आमे लाग देशा 600 mm2 यंग small loss of elasticity ES 200 देखो छा यो शबए value आमे एरना सक्छो यहां 4 से, यहां 6 से, 2 से ते गिवेन चाहर हम्रो यंग small loss of copper चाहिक कती गिवेन चाहर हम्रो 1 से 10 गिवेन चाने ना अव यो value हम्रो आखो छा तब लेंथ दूबए को स्यम है चाहर एक मीटर ने दिएको छाने ना कोपर को बार सेम लेबल मा उखें ता हाइड इसको यो एक मीटर ने लेंथ किवेन चाहर दूबएगो अव यहरो मेसमा unit conversion मा में धियांगेनू पर छा सब यह डाटा हम्रो लेक्ये देखो छा एरिया पनी mm मा छा है ना यंग small loss पनी mm मा छा तो लेंथ मात्रे हम्रो के मा छा बढ़ने मीटर मा छाने ना तो हमेरले के गरनू पर्यों यात मिली मीटर लाए मीटर मा गरनू पर्यों यात मिली मीटर मा गरनू पर्यों यात मिली मीटर मा गरनू पर्यों कीनहा इंटा थेरे डाटा हाँ आमरो mm2 में देखो छा, ता आमिरे एरिया ले पने मीटर मां कन्वर्ट गर्नू पर्यो अनि यो एरिया ले पने यंग समर लाइत पने मीटर मां कन्वर्ट गर्नू पर आ इस तो vonversion गरता हमरो चाहि थेरे टाइम चाहें हीन, हईना? धरे टाइम लाक छला एक्जाम मा आम रो धरे टाहें हुदेगतrying स्यां को का लागी, तैसे एक आमेरे त्रिका आप मोड़ेगा जसर्ष्यला किया धरे टाइम लाक छला ऋरो, ट्योस्यले तरीखा समडा आ, मिलिमीटर मा कनवर्ट गर दिन्छुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु मत्रे कण्वर्ट गरनु परेणता यह अंतरे कण्वर्ट गर्दा धए टाइम कॉंजुमिंग लाग धाईना तेसेले मीटर लाए आमेरले एममा कण्वर्ट गरच वोन मीटर इस इगल डू गती होंचा बता 1000 mm होंचा है ना अब यो वेल्व पूट गर सो PS त यहांचा अब LS र यलसी दुटे इक्वल संत यो हजार त योबनी हजार यो यो कैंसिल होंचा एस बहने को एरिया अफ स्टील आमेरलयो चारशे गीवें छा एरिया आफ यो कपार से गीवें छा नहीं? तो एस को थामा चार से पुट स्टगर्यों ँचारशे बने को यंग स्मर्लस अब इलास्टिसिटी अब इस्टिल को दुइसे चाहे आमेरले गरे अब यो दुबई जुन शा पूट गरे पछे आम्रों क्यालकुलेसन गरे कती आउने बहे बने PC is equal to 0.4125 PS आउने बहे ना अब PC PC नी कालोंक लाग यो एता जान्छा यो बैल्यू एता जान्छा ता PC is equal to 0.4125 आम्रों आउने उन्छा अब हामेरले यो PS रो PC को व्यालों निकालनु छा ता हामे के गरे शो सी पॉइंट मा मोमेंट ले न्छा सी पॉइंट मा मोमेंट PS ले दिन्छा यो 40 किलोन्योटन को वेट ले पनी दिन्छा रा यो PC ले पनी दिन्छा PS ले कस्तो लोड़ दिन्छा PS ता हम्रों तले तीरा लागे गोथे ना PS आम्रों तले तीरा लागे गोथे किना तला तीरा लाग चे किनला मने येथा उड़ा जान्छा ता येवड़ा यो दुटे लाई equilibrium position मा लेगे दुटे आमि गर्षो अब यो PS ले PS येदा तीर लागया न अब हामी हाथ गुमाँँछो C point मा अब ये रो तला छा बने ये शरी हाथ गुमेँँआ बने यो के बए उल्टो बए न हाथ उल्टो गुम्नो बने को anti-clockwise moment दिन छा तेसे ले या माइनस आउँछो PS PS ये देखी सिसम perpendicular distance per meter ता माइनस PS इन्टू 4 उने बयो तेसकोची आमरो के आउँछा बने यो 40 किलो न्यूटन ले पनी या मोमेंट दिन छा ये ले कस्तो मोमेंट दिन छा ता ये बड़ ए रोम हाथ सिधा गुम्यों, clockwise गुम्यों 40 किलो न्यूटन ले clockwise मोमेंट दिन छा परपेंडिकलो डिस्टांस या देखी या समा हामदो 2 मीटर संत तेसले 40 इंटू 2 होने बयो clockwise मोमेंट दियो तेसले या पोजिटिव होन छा अने PC PC ले कस्तो मोमेंट दिन छा अब ये रो एता सा है ना अब ये रो एता सा है आमेर ले या हाद गोएं ता उल्टो गोमियां ता उल्टो बने को एंटिकलोकवज मोमेंट दिन छा तेसले माइनस PC इंटू परपेंडिकलो डिस्टांस या देखी या समा 2 होन छा PC को व्यालू जोन छा हामेर ले 0.4125 PS या पूट करछो औनि PS को व्यालू आम्रो कि आऊंछा बने PS को व्यालू आम्रो क्याल्कुलेशन करे रे 18.130 किलो न्योटन आऊंछा औनि PS आई सागे पुछी PC पनी हाम्रो आई दिन छा 0.4125 PS निकाले गो थे PS को ठमा यो व्यालू पूट करछो 18.130 instrument 80.ικό अने हम्रो यो पंव्यापनी PC पनी हाम्रो आया आल्सा यो त daí ह्म्रो tä लोड आयो को ठाल है तर हम्रो ये तरहा हम्रो बने stress म्तने कालने परच्ट्रेश अस्ट्रेश ऑफ satisfies फस्ट्रेश निकाला साहरा साहरा accomplishments 18.130 by area of steel bar आमेले कती गिवें थे हो 400 mm² आ ना 400 mm² यो आम यो चाहें के माँचा बने किलो न्यूटन माँचाने ना यो किलो न्यूटन माँचा एला मेले न्यूटन माँचान गरनू पर छा 1000 ले मल्टिपलाई गर्छो ता न्यूटन पर मिलिमीटर स्क्वार माँ वैल्यू जाऊंचा अब कती आऊंचा माँ एले क्याल्कुलेशन करें गरन्षो अब क्याल्कुलेशन आमें गर्छो है दा 18.130 into 1000 आ ना इसकाल टू डिवाइड़ बाइ 400 बाइड़ ता एसमा आमरो 45.45 कती आऊंचे बाइब बने 45.325 न्यूटन पर मिलिमीटर स्क्वार माँ यो इस्ट्रेस आफ इस्टिल बार अब इस्ट्रेस आफ कॉपर बार लिन्षो कॉपर बार को इस्ट्रेस है ना किलो न्यूटन माँ छा की न्यूटन माँ छा किलो न्यूटन में यो लाने कॉपर बार इस्ट्रेस आफ कॉपर बार बने को इसको लोड डिवाइड़ बाइ एरिया आफ कॉपर बार उन्षाने ना स्टेस को फर्मलाईνη यो लोट बाइ एरिया अथ फोर्स बाई एरिया अवा एरिया चएंड चाहिए ओपल बाइट बाइकु आरिया अफ हुरसे 7.47 spec कथी आको सा ले सीक्स अंडरिड आको सान्य ma ॥ गरना 1000 लिए मल्टिप्लाइ गरना पर छा यो चाहिए बुजी राठों अब चाहिए के उन्छा बने क्याल्कुलिएस्टन आमीं कर छा सिग्मा सी इसकल्टू सिग्मा सी इसकल्टू सिग्मा सी इसकल्टू 7.47 इन्टू 1000 डिवैदेर बाई 600 उन्छा यो चाहिए कोती हुने बाई 12.45 तो 12.45 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वार अन्छा है ना अवा हमेर लाए यो आई सकेको छा तो दियर्फोर एरिया केरे स्ट्रेस अफ इस्टिल बार स्टिल बार को स्ट्रेस स्ट्रेस है कोती हुने बाई बाई 45.325 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वार अन्छा अन्छा अस्ते साथ है यो वीडियो चाहिए सक्यो अब और को वीडियो मार को टाइप न्यूटन शिखाँशा ताव सांड लाइ गुडवाई टेक क्यार